सुप्रभात मेरे भाई और बहनों, यार आज ना बड़ा ही प्यारा दिन है क्योंकि आज मैं पढ़ाने वाला हूं types of plans. भाई ये टॉपिक इतना ज्यादा डिफिकल्ट और कंफ्यूजिंग है ना, और मैं ऐसे एग्जांपल और case studies लाया हूं कि तुम्हारे लिए इतना आसान हो जाएगा कि इस लेक्चर के बाद तुम कहोगे यार इस टॉपिक को लेके मैं कंफ्यूज हो रहा था। भाई मैं जब ट्वेल्थ में था ना, मैं खुद ये टॉपिक छोड़ के चला गया था, भगवान भरोसे आया तो छोड़ दूंगा, आया नहीं। बट तुम्हारे केस में चाहे बोर्ड हो या CUET, प्रॉपर चांसेस है इसके क्वेश्चन आने के, और ये अच्छे से पता होना चाहिए। और अपना नारा याद है ना तुम्हें, NCERT है खास, बाकी सब बकवास। सारे टॉपिक्स मैंने सारे चैप्टर्स NCERT से पढ़ाता हूं, इंपॉर्टेंट लाइंस और वर्ड्स मार्क कराता हूं जिनसे क्वेश्चन बनते हैं, और जिनको अगर आप आंसर में लिखा है तो कोई नंबर नहीं काट सकता आपके। तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो प्लान्स जो है ना, उनको सबसे पहले तो दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड करा गया है कि भाई सिंगल यूज प्लान होते हैं और स्टैंडिंग प्लान्स होते हैं, और जितने भी हमारे आठ प्रकार के प्लान्स होते हैं ना, वो इनके नीचे ही आते हैं। ठीक है, अब सुनो <coughs> सिंगल यूज प्लान क्या है, भूल जाओ हम planning पढ़ रहे हैं, एक बार जरा ये एग्जांपल देखो। देखो फॉक्सकॉन जो है, जो कि एक सिलिकॉन आपकी चिप मैन्युफैक्चरर है, वो इंडिया में एक बिलियन डॉलर और इन्वेस्ट करने वाले हैं अपकमिंग एप्पल इंडिया प्लांट के लिए। ठीक है, एक बिलियन डॉलर कितने होते हैं, आठ हजार करोड़ रुपए। ये लोग एक और एप्पल की फैक्ट्री लगाने वाले हैं जिसके लिए इतना खर्चा करेंगे। अभी 2023 में इन्होंने 600 मिलियन डॉलर यानी 5000 करोड़ की फैक्ट्री लगाई थी इंडिया में, और अब एक और बनाने वाले हैं। अब देखो ये क्या है, क्या ये फैक्ट्री बनाते ही रहेंगे? नहीं यार, एक फैक्ट्री बना दी, दो चार और शायद बना लेंगे, और उसके बाद ये उन फैक्ट्रीज को 10 20 30 साल तक चलाते रहेंगे। ठीक है, फैक्ट्री का भाई पूरा मैप बनेगा, कंस्ट्रक्शन कंपनी डिसाइड होगी, क्वालिटी डिसाइड होगी, क्या क्या मटेरियल की लगेगी। बट ये क्या है, एक सिंगल यूज प्लान है। A single use plan is developed for one time event और प्रोजेक्ट। एक टाइम के इवेंट या प्रोजेक्ट के लिए बनता है ये। Such a course of action is not likely to be repeated, that is there are non occurring in nature, non recurring in nature. ठीक है, ये बार बार नहीं होगा। ठीक है, the duration of this plan में depend on type of project. Project के ऊपर होता है कि ये जो प्लान है ये एक वीक का होगा, एक मंथ का होगा, ईयर्स का होगा, या एक सिंगल डे का होगा। क्योंकि आपका एक सेमिनार कराना भी एक सिंगल यूज प्लान है, ठीक, आपका एक ऑफिस का पेंट करवाना भी सिंगल यूज प्लान है, पर ये प्रोजेक्ट के ऊपर है वो कितना बड़ा होगा। These plans include budget, programs, projects. ठीक है, देखो मैंने क्या बोला, हमारी दो ब्रॉड कैटेगरी है। देखो ये types of plans है, उसके नीचे हमारी दो ब्रॉड कैटेगरी है, एक सिंगल यूज प्लान और एक है स्टैंडिंग प्लान। ठीक है, अब उसके नीचे और कैटेगरीज आती हैं, आठ तरीके के प्लान जो हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, इसमें क्या बोला, बजट, प्रोग्राम और प्रोजेक्ट्स आते हैं, और स्टैंडिंग प्लान्स के नीचे भी और चीजें आती है। अगर नहीं समझ में आ रहा टेंशन मत लो, वीडियो के एंड तक ये सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ठीक है, हमारा सिंगल यूज प्लान, अब आता है स्टैंडिंग प्लान। ये क्या होता है, भूल जाओ planning पढ़ रहे हैं, एक बारी जरा ये वीडियो देखो। हम यहां पे देखने वाले हैं एक सैंडविच कैसे बनता है सबवे में।
तो भाई देखो, सबसे पहले तो हमारा सैंडविच कटा, पूरा सैंडविच नहीं कटा, एंड तक कटा, फिर उसके ऊपर मीट आया, चीज आया, फिर और मीट आया, ठीक है। अब उसके बाद हमारा क्या हुआ, ये सैंडविच गया एक ओवन में टोस्ट होने के लिए, ठीक। <clears throat> उसके बाद भाई ये निकला और वेजीज आई, टमाटोज आए, उसके बाद हमारा क्या आया, आ, क्या कहते हैं उसको, पिकल्स, ऑनियंस आए, सॉसेज आई, सॉल्ट एंड पेपर आएगा और सॉसेज आएंगी और फिर ये सैंडविच हो जाएगा बंद, ठीक है। अब ये क्या है समझो, यहाँ पे हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्या है। देखो इस कंपनी ने, चाहे वो सबवे है, मैंने पिछली वाली वीडियोस में मैकडोनल्ड्स का एग्जांपल बहुत ज्यादा दिखाया है, ठीक है। शायद आप लोग सोच भी रहोगे भैया आप कभी आप मैकडी दिखाते हो, कभी आप सबवे दिखाते हो। हाँ भाई मैं फूडी हूँ, मेरे को बहुत शौक है वीडियोस देखने का, इसलिए मैं तुम्हें वो चीज एक बिजनेस से रिलेट कर पाता हूँ। अब देखो इन्होंने सैंडविच बनाने का तरीका बिल्कुल फुल एंड फाइनल कर रखा है, ये पूरा प्लान्ड है, ठीक। आपका ये प्लान पूरे चाहे हजार बने, चाहे दस हजार बने, चाहे एक लाख सैंडविच बने और किसी भी वर्ल्ड के सबवे में बने, ये फिक्स एंड फाइनल है। इसमें हल्का फुल्का कोई चेंज हो गया तो हो गया, बट ये तरीका थ्रू आउट हर जगह यही फॉलो होना है। तो ये क्या है, एक सैंडविच बार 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 बनता है, तो इसके लिए स्टैंडिंग प्लान बनाया गया है। इनफैक्ट मैंने पिछले चैप्टर टू की वीडियो में मैकडोनल्ड्स के केस में दिखाया भी था कि इनके फाउंडर ने ये पूरा प्लान कैसे बनाया था, वो भी दिखाया था, पर उस वीडियो पे भाई कॉपीराइट क्लेम आ गया, तो अगर वो जानना है तो उस वीडियो को जाके देख लो, मैं हर वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम नहीं लूंगा, ठीक है। चलो standing plan, a standing plan is used for activities that अगर regularly over a period of time, क्या रेगुलरली होती है over a period of time. Simple सी बात है, जैसे सैंडविच हमारा रेगुलरली बनता है। It is designed to ensure that internal operation of an organisation run smoothly. ये इसलिए बनाई जाती है टू मेक श्योर कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर की जो चीजें हैं वो स्मूथली चले, सैंडविच जो बन रहा है वो स्मूथली बने, ऐसा नहीं है वो हर बारी बनाते हुए सोच रहे हैं कि क्या करूं क्या करूं क्या करूं। Such a plan greatly enhances efficiency, ठीक है, एंड रूटीन डिसीजन मेकिंग। ऐसा प्लान एफिशिएंसी को बढ़ाता है क्योंकि हमें बार बार सोचना नहीं पड़ना कि क्या करना है, हमें पूरा प्रोसेस, हमें पूरा प्लान मिला हुआ है कि ऐसे ही बनना है, ठीक है। It is usually developed once but modified from time to time to meet business as requirement, needs as required, ठीक है। अब आपका क्या है कि पूरा वर्ल्ड में, सबवे पूरे वर्ल्ड में है, उसके फाइनल प्लान बना हुआ है कि इस तरीके से सैंडविच बन रहा है, पर कंट्री टू कंट्री या फिर रीजन टू रीजन जो थोड़े बहुत चेंजेस हैं कि इंडिया में लोगों को टमाटोज कम पसंद है, पर मे बी किसी कंट्री में आपका इटली में ज्यादा पसंद है, तो वहां पे पांच टमाटो के पीसेस डल जाएंगे, इंडिया में चार डल जाएंगे, तो हल्का फुल्का मॉडिफिकेशन चलता रहता है। Standing plans include policy, procedure, method and rules. Standing plan के अंडर कौन कौन से आते हैं, ये सारे आते हैं types of plans. कोई नहीं, टेंशन मतलब मत, नहीं समझ में आ रहा आपको बाद में समझ में आ जाएगा, अभी मैं समझाने वाला हूं, ठीक है। अच्छा, अब मैंने ना तुमसे अभी तक एक बात झूठ बोली थी, मैंने बोला था हम आठ एट types of plans पढ़ने वाले हैं, जो भी हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। उसमें मैंने बोला कि हमारी दो ब्रॉड कैटेगरीज है, कौन सी? सिंगल यूज प्लान और स्टैंडिंग प्लान। फिर मैंने बोला था इन दोनों ब्रॉड कैटेगरी के अंडर सारे आठों के आठों प्लान आते हैं, बट वो झूठ था। एक्चुअली क्या है, आपके Strategy और ऑब्जेक्टिव्स, ये दो type of plan है, ये दो ऐसे प्लान्स है जो ना सिंगल यूज में आते हैं ना स्टैंडिंग में आते हैं। बाकी छह जो प्लान्स है वो आते हैं सिंगल यूज और स्टैंडिंग में। अगर तुम्हें कंफ्यूजिंग लग रहा है भूल जाओ, ठीक है, कैटेगराइजेशन भूल जाओ। मैंने तुम्हें सिंगल यूज और स्टैंडिंग प्लान बता दिया। अब पढ़ लेते हैं types of plans, actual eight types of plans जो कि आपके इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला है ऑब्जेक्टिव्स। यार इसको मैं तुम्हें एग्जाम्पल भी दे देता हूं, पर बड़ा सुनने में इजी सा है और मैंने पिछली वीडियो में भी एग्जाम्पल दिया था। जोमैटो के फाउंडर दीपिंदर गोयल ने क्या कहा कि हमें टेन एक्स प्रॉफिट करना है अगले पांच सालों में और हंड्रेड बिलियन डॉलर कंपनी बन जाएगी हम ट्वेंटी थर्टी। हंड्रेड बिलियन का मतलब समझते हो, आठ लाख करोड़ रुपए। उनका कहना है कि जोमैटो आठ लाख करोड़ रुपए की कंपनी बन जाएगी अगले दस सालों में, ठीक है। तो ये क्या है, ये Objective है, ठीक। ये बेसिक इंग्लिश है यार, तुम पढ़ते भी हो, हमने पिछले चैप्टर, हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था, the first step of planning is setting objective, ठीक है। planning process में भी देखा था, सबसे पहला स्टेप क्या है, Objective सेट करना। Objective therefore can be said to be the desired future situation which management would like to reach. हमारा अगेन ये भी हमारा डेफिनेशन ऑफ planning में ही आता है, ठीक, कि भाई एक डिजायर्ड फ्यूचर की सिचुएशन जहां पे Management पहुंचना चाहती है। अब सुनो, अगर Objective के अराउंड चीजें आई तो तुमने वो जो अभी मैंने पढ़ाया मार्क कराया वो तो लिखना ही है, ये भी लिखना चाहिए। Objective simply stated is what you would like to achieve, that is the end result of activities, ठीक है। अगेन वही वाली बात जो planning की डेफिनेशन थी उसको रिपीट किया हुआ है कि तुम्हें क्या चाहिए एंड रिजल्ट में। They are usually set by top management of the organisation, ठीक है। याद रखना कौन से type of plan top management set करती है, Objective, ठीक है। Objectives need to be expressed in specific terms, they should be measurable in quantitative terms. अब सुनो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। आपके किसी भी चीज को मेजर करने के ना दो तरीके होते हैं, क्वांटिटेटिव जो यहां पे है और एक होता है क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव टर्म्स का मतलब होता है जब हम नंबर में एक्सप्रेस करते हैं। दीपेंद्र गोयल ने बोला हमारी कंपनी बनेगी सौ बिलियन, आठ लाख करोड़ की दो हज़ार तीस तक। ये नंबर की बात हो रही है, Objective हमेशा नंबर में होता है। दीपिंदर अगर ये कहते कि दो हज़ार तीस तक हमारी कंपनी बहुत बड़ी कंपनी बन जाएगी, ये Objective नहीं है, ये क्वालिटेटिव मेथड हुआ। बहुत बड़ी, कितनी बड़ी, क्या होता है बहुत बड़ी? बिजनेस में आज तुम बिजनेस सीख रहे हो, कल को जाके Management करोगे, Commerce करोगे, याद रखना ये साइंस के बच्चे नहीं हो, तुम Commerce के बच्चे हो। तुम्हें यह समझना जरूरी है कि हमेशा Commerce का बच्चा क्वांटिटेटिव टर्म्स में बात करता है, नंबर्स में बात करता है, क्वालिटेटिव टर्म्स में नहीं बात करता है, ठीक है। अब सुनो, Objective पढ़ लिया, अब Strategy क्या होती है? अ Strategy, कहीं ना कहीं थोड़ा सा इसको Objective से रिलेट करके चलना, ठीक है। अ Strategy provides broad contours, ठीक है, टू एन ऑर्गेनाइजेशंस बिजनेस। मतलब क्या है, एक Objective ना, कॉन्टोर्स का क्या मतलब होता है, मैं क्या कहता हूं, पहले आप इंग्लिश सीखो business studies से पहले। इसका क्या मतलब होता है, एक ब्रॉड गाइडलाइन, एक जैसे मैप होता है ना, उसमें एक डायरेक्शन दी जाती है कि हाँ भाई इस एरिया से इस एरिया तक इस स्ट्रेट लाइन में पहुंचना है। बट ऑफकोर्स उसमें बहुत सारी और भी छोटी-छोटी बारीकियां होती हैं जो हम ट्रैवलिंग करते हुए डिसाइड करते हैं। तो एक Strategy ना बस हमारे Objective के बेस पे बताती है कि हम इस तरीके से यहां पहुंच जाएंगे जहां हमें पहुंचना है, ठीक है। अब सुनो, एक तुम्हें बहुत ही प्यारी वीडियो दिखाता हूं अगेन इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए।
इंडिया में कोलगेट की सक्सेस का एक बहुत बड़ा राज है स्कूल स्टूडेंट्स। पर कैसे? ये बात है अराउंड 2004 की। कोलगेट को मालूम था कि उनके टूथपेस्ट का सबसे बड़ा एडवांटेज है उसका बेटर टेस्ट। इसीलिए कोलगेट चाहता था कि ज्यादा से ज्यादा लोग किसी तरीके से उनका टूथपेस्ट एक बार ट्राई करें, और इसीलिए उन्होंने इंडिया के हजारों स्कूल्स के साथ ओरल हाइजीन की अवेयरनेस फैलाने के लिए पार्टनर किया। इन कैंपेन्स में कोलगेट स्कूल के हर बच्चे को फ्री में अपना टूथपेस्ट और ब्रश देते थे और ये बच्चे उन्हें अपने घर ले जाते थे। कहने को तो ये एक अवेयरनेस कैंपेन था, पर इसी बहाने इंडिया के लाखों घरों तक कोलगेट अपने प्रोडक्ट्स पहुंचा रहा था। अब इंडिया में बच्चे हो या बड़े, सभी को फ्री के प्रोडक्ट्स बहुत अच्छे लगते हैं। इसीलिए जैसे ही वो देखते थे कि फ्री में टूथपेस्ट मिला है तो वो उसे ट्राई जरूर करते थे और टेस्ट अच्छा लगने पर उनमें से कई लोग कोलगेट के रेगुलर कस्टमर्स बन जाते थे। इंडिया में कोलगेट की।
ये काफी अच्छा चैनल है शिवांशु अग्रवाल, तुम जाके चेकआउट कर सकते हो। बट पॉइंट बीइंग यहाँ पे कि भाई देखो Strategy क्या, कोलगेट ने कहा भैया हम इंडिया में नए नए आ रहे हैं, हमें पता है हमारा टेस्ट अच्छा है, अब इंडिया में हम कैसे पहुंचाएं हर जगह अपना पेस्ट, ठीक है। तो उन्होंने Strategy क्या बनाई कि आप लोगों को फ्री सैंपल्स दिए स्कूल्स के थ्रू। अल्टीमेटली पहुंचाना उन्हें पेरेंट्स पे ही था, अल्टीमेटली बायर कौन होता है, बड़े होते घर के बायर, ठीक है। पर उन्होंने पहुंचाया कैसे, बिल्कुल अलग तरीके की Strategy बना दी, कितनी जीनियस Strategy बनाई कि स्कूल से जाके टाइप कर लो इस बहाने कि देखो हम तो ओरल हाइजीन फैला रहे हैं, उस बहाने फ्री सैंपल दे दो और फ्री सैंपल बच्चों को पेरेंट्स के हाथ में अलग गए तो भाई वो फिर खरीदना चालू कर देंगे। जीनियस Strategy, ठीक है। अब ये क्या लिखा हुआ है यहां पे समझो, Strategy is a comprehensive plan for accomplishment of an organization goal, ठीक है। ये एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान होता है, प्लान होता है प्रॉपर जो कि ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करने में हेल्प करवाता है, ठीक है। कोलगेट का क्या गोल था, इंडिया में घुसना, पेनिट्रेट करना इंडियन मार्केट को, ठीक। अब सुनो, इसमें तीन डायमेंशन होते हैं, डिटरमाइनिंग लॉन्ग टर्म Objective, ठीक है, Objective सेटिंग जो हमने पीछे बढ़ा था उसमें Strategy में थोड़ा बहुत Objective सेटिंग का भी काम आ जाता है, ठीक है। Adopting a particular course of action, ठीक, यहां पे हम फिर अलग-अलग हमारे कोर्सेज ऑफ एक्शन होते हैं, उसमें से हम एक particular course of action choose कर लेते हैं, allocating resources necessary to achieve this objective. अभी यहां पे क्या था कि एलोकेट रिसोर्सेज करना, यानी कि अब भाई कोलगेट ने प्लान तो बना लिया, स्कूल्स तक पहुंचना है और ऐसे सैंपल्स देने हैं, पर उसके लिए रिसोर्सेज भी तो टॉप मैनेजमेंट को एलोकेट करनी पड़ेगी कि भाई वो लोग जो जाके स्कूल से टाई अप करेंगे, वो प्रोडक्शन यूनिट, छोटी-छोटी सैंपल यूनिट जो वो ब-, बच्चों को जाके देंगे, ठीक है। <coughs> <coughs> अब whenever a strategy is formulated, the business <laughs> environment needs to be taken into consideration, ठीक है। आपकी जब भी कोई Strategy फॉर्म होती है तो बिजनेस एनवायरनमेंट को कंसिडरेशन में लेना होता है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है कि कहीं कोलगेट, कोलगेट ने इस चीज को कंसिडर किया होगा कि हम स्कूल से टाई अप करते हुए कोई इंडिया का लीगल एनवायरनमेंट तो नहीं हर्ट कर रहे कि भाई कोई ऐसा लॉ हो कि स्कूल के बच्चों से तुम टाई अप नहीं कर सकते, उनको सैंपल्स नहीं दे सकते। इंडिया के केस में ऐसा नहीं था तो उन्होंने कर लिया, बट कई कंट्रीज में हो सकता है, ठीक है। तो ये था हमारा Objective और Strategy. अब सुनो Policy. Policy हमारा स्टैंडिंग प्लान की कैटेगरी में आता है, ठीक है। अगर तुम्हें ये याद करना है कर लो, नहीं करना छोड़ देना, ठीक है। पर Policy पढ़ लेते हैं। Policy क्या है? Policy are general statement that guide thinking और channelize energy towards a particular direction. तुम छोड़ो मेरी बात, ये सारी बातें छोड़ो, तुम्हें एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूं। देखो अमेज़न से ना, ये देख रहे हो जो मैं माइक यूज कर रहा हूं, ये मैंने अमेज़न से मंगाया था, मो-, बोया का 4 गीगाहर्ट्ज का, काफी अच्छा माइक है, मतलब स्पॉन्सरशिप वॉन्सरशिप नहीं, पर तुम्हें जेन्युइन चीज दिखा रहा हूं। अब देखो यहां पे Policy क्या है, 7 डेज रिप्लेसमेंट Policy है, रिटर्न Policy नहीं है। यानी कि अगर माइक मेरे पास आता है तो इसको मेरे को अगर ये पसंद नहीं आता तो मैं इसे रिटर्न नहीं कर सकता था, ठीक है। ये Policy है। Policy का मतलब क्या होता है कि एक जनरल डायरेक्शन है कस्टमर्स को भी कि भैया देखो प्रोडक्ट आया, रिप्लेस कर देंगे अगर खराब निकला, रिटर्न नहीं होगा अगर पसंद नहीं आया। और ये Policy सारे इंटरनल कस्टमर केयर एम्प्लॉइज को भी पता है कि भाई रिटर्न नहीं करेंगे हम, आपकी रिप्लेसमेंट दे देंगे। बट मैं तुम्हें बताता हूं एक मेरी बेवकूफी क्या हुई। मैंने माइक मंगवा लिया था, पर मैंने जो सबसे पहला माइक मंगाया था वो एप्पल का मंगवाया, ठीक। मैंने फिर कस्टमर केयर को कॉल करेगा, सर मैंने तो यार गलती से मंगा लिया, प्लीज इसका कुछ करो। तो उन्होंने क्या कहा कि सर देखो हम रिटर्न तो नहीं कर सकते, पर क्योंकि आप हमारे वैल्यूएबल कस्टमर हो, क्योंकि मैंने प्राइम भी ले रखा है, मैं ये वाला अकाउंट अपना 4 5 6 साल से यूज कर रहा हूं, तो उन्होंने कहा सर आपके लिए रिटर्न कर देंगे, ठीक है। उन्होंने रिटर्न किया, मैंने नया प्लेस ऑर्डर किया। हालांकि मैं इतना बेवकूफ हूं, मेरी बेवकूफी छोड़ो, मैंने दोबारा एप्पल का मंगाया, फिर मैंने उनको दोबारा हाथ पैर जोड़े, फिर उन्होंने मेरा दोबारा रिटर्न करा, ठीक है। बट पॉइंट बीइंग Policy क्या है, देखो अगर मैं उनका बहुत साल पुराना कस्टमर नहीं होता, या मानो मेरे अकाउंट नया नया अकाउंट होता और मैं 2-3 रिटर्न पहले भी कर चुका होता, तो वो साफ मना कर देते, ठीक है। तो Policy क्या होता है, एक जनरल गाइडलाइन होती है कि सर यही चीज होती है हमारे, but depending upon the situation managers को, वर्कर्स को अलाउड होता है कि एक्सेप्शंस बनाना या चीजों को देखना, ठीक है। तो यही बात हुई है, general statements that general statement that guide that guide thinking और channelize energy towards a particular direction, ठीक है। ये एक जनरल स्टेटमेंट है जहां पे हर एम्प्लॉय इस तरीके से सोचता है कि भाई कस्टमर को मोटा मोटा रिटर्न के लिए तो मना करना ही करना है, ठीक है। अब they are guides to managerial action and decision in implementation of a Strategy, ठीक है। अब अमेज़न को अपनी इनकी Strategy क्या थी? देखो पहले तो यार हर जगह रिटर्न अलाउ कर देते थे, पर इनके साथ फ्रॉड होने लग गए। तो इन्होंने Strategy क्या बनाई कि भैया फ्रॉड रोकने हैं, उन फ्रॉड को रोकने के लिए इन्होंने Policy निकाली कि भाई इलेक्ट्रॉनिक आइटम पे नो रिटर्न रहेगा। There are policies for all levels and department in an organisation, ठीक है, चाहे कोई भी लेवल का हो, कोई भी डिपार्टमेंट हो, हर किसी की Policy होती है, from major company policy to minor. Policies छोटी भी होती है, बड़ी भी होती है। मैंने तो तुम्हें एक नो रिटर्न Policy का छोटा सा एग्जांपल दिखा दिया, पर हर कंपनी में भाई हायरिंग की भी Policy होती है, फायरिंग की भी Policy होती है, अगर कोई एम्प्लॉय कुछ गलत करता है उसकी भी Policy होती है, ठीक है, उसके अलावा मैन्युफैक्चरिंग की भी Policy होती है, सेफ्टी की भी Policy होती है। तो छोटे से बड़े लेवल पे हर जगह पॉलिसीज होती हैं, ठीक है। Policies define the broad parameters, ये इंपॉर्टेंट है, ब्रॉड पैरामीटर्स बताते हैं within which manager may function. The manager may use his her discretion to interpret and apply the policy. देखो हमारी business studies में दिक्कत क्या होती है, हमें इंग्लिश नहीं आती, इंग्लिश आ जाए तो बहुत बढ़िया है। डिस्क्रिशन का क्या मतलब होता है? अपनी समझ। इंटरप्रेट का क्या मतलब होता है? उस समझ से किसी चीज को समझना कि क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहां पे सिंपली क्या बोली हुई है, Policy एक जनरल आपके पैरामीटर्स, ब्रॉड पैरामीटर्स देते हैं, फिर उसके बाद मैनेजर के ऊपर होता है कि वो क्या डिसीजन ले, ठीक है। अब सुनो, Policy समझ लिया, पर Policy के बाद ना NCERT ने गलती कर रखी है, Procedure और मेथड दे रखा है। Policy के बाद इन्हें सीधा Rule देना चाहिए था, क्योंकि Rule Policy से काफी अच्छा रिलेट करता है। तो हमारा क्या पढ़ा हमने, Objective और Strategy पढ़ा, वो दोनों थोड़ा थोड़ा रिलेट करते हैं। अब क्या है, Policy और Rule करता है। Rule क्या होता है, सुनो मेरी बात, हर कंपनी में ना एक जीरो टॉलरेंस Rule होते हैं, ठीक है। मतलब अगर इसके अगेंस्ट ये कुछ हुआ तो इसके अगेंस्ट कोई भी एक्सेप्शन नहीं है। Rule क्या होते हैं, वो यस और नो होते हैं। अगर Rule फॉलो हो रहा है तो ठीक है, अगर Rule ब्रेक हुआ है तो उसमें किसी मैनेजर को कुछ इंटरप्रेट करने की भाई अलाउड नहीं होता, वो फिर होना ही होना चाहिए जो एक्शन लिखा गया है Rule बुक में। कहने का मतलब हर ऑर्गेनाइजेशन में ना रिलीजियस, सेक्सुअल, ठीक है, आपका इंसान की लुक, हर चीज के अगेंस्ट एक प्रॉपर स्ट्रिक्ट Rule होता है कि आप किसी के ऊपर रिलीजियस कमेंट नहीं कर सकते, आप किसी के जेंडर पे कमेंट नहीं कर सकते। अगर करा तुरंत फायरिंग है। बड़ी कंपनीज में कोई एक्सेप्शन नहीं दिया जाता, ये उनका Rule है, Policy नहीं है, ठीक है। मैनेजर को इंटरप्रेट करना नहीं अलाउड कि चल यार ये इंसान अच्छा था, इसने रिलीजियस कमेंट मार दिया तो छोड़ो, नहीं, रिलीजियस कमेंट किसी और के ऊपर मारा गया तो वो फायर होगा ही होगा, ये Rule है, इसमें कोई इंटरप्रिटेशन नहीं लगेगी, ठीक है। Rules are specific statement that inform what is to be done. Specific statement होती जो बता दी क्या होना चाहिए। दे डू नॉट, सुनो ये बात सबसे important, they do not allow for any flexibility, flexibility और डिस्क्रिशन। इसमें ना किसी को अपनी समझ लगानी है, ना कोई एक्सेप्शन बनाना है, ये होना ही है। It reflects a manager decision, a certain action must और must not be taken. Must और must not be taken. ये बताता है मैनेजर को कि क्या डिसीजन लेना है या नहीं लेना है, इसकी कोई एक्सेप्शन नहीं है। अगर ये हुआ है तो ये लेना ही पड़ेगा डिसीजन, अगर नहीं हुआ है तो नहीं लेना, ठीक है। Simplest type of plans because, अच्छा अगर आपसे क्वेश्चन कहीं आ जाए कि सबसे सिंपल type of plan कौन सा होता है, वो होता है Rule. क्यों होता है Rule यार? क्योंकि मैनेजर को इसमें दिमाग नहीं लगाना। अगर किसी ने Rule ब्रेक किया तो एक्शन लो, नहीं किया तो चलने दो, ठीक है। तो Rule होता है ये। अब आ जाते हैं हम एक चीज के ऊपर जो मेरे को तुम्हें दिखानी है। भाई देखो, मैं ये जो तरीका तुमने अब मेरा देखा है ना पढ़ाने का, ये तरीका मैं सिर्फ इस टॉपिक या इस लेक्चर के लिए नहीं कर रहा। एक सेकंड रुको जरा दिखा दूं। देखो ये business studies की प्रॉपर playlist में चला रहा हूं, डेली सिर्फ हाफ एन आवर का लेक्चर डालता हूं। आप लोगों को अगर business studies में अच्छे नंबर लाने हैं बोर्ड में और CUET में full marks लाने हैं, भाई ये playlist देख लो, सारे टॉपिक्स को इतना ही डेप्थ में पढ़ा है, NCERT को फॉलो करके पढ़ा है, तो जाके देख लेना। अगर तुम अभी तक लेक्चर देख रहे हो तुम्हें पसंद आया, एक बारी छोटी सी मेहनत कर दो। अगर मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, वीडियो को पॉज करके लाइक करके और कमेंट्स में बताओ कैसा लगा लेक्चर। और मेरा सपना है मैं दस हजार बच्चों को पढ़ाऊं, यानी मेरे हर लेक्चर पे एटलीस्ट टेन के व्यूज हो, वो सपना तुम ही पूरा करवा सकते हो यार। इस वीडियो को जाके शेयर करो अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स पे दोस्तों वोस्तों के साथ, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे Procedure की तरफ। Procedure क्या होता है? Procedure देखो, हमने सबवे में देखा, हमने ये भी पढ़ा था Procedure क्या है, स्टैंडिंग प्लान है, ठीक है। ये मैंने एक्चुअली Procedure को ही समझाने में के लिए यूज किया था, ठीक है। Procedure क्या है, हमने पूरा फ्लो देखा कि सैंडविच कैसे बन रहा है, पहले कटा, फिर उसके बाद क्या हुआ, वेजी मीट गया, फिर चीज गया, फिर और मीट गया, फिर वो टोस्ट हुआ, फिर वेजिटेबल्स गई, सॉसेस गई, सॉल्ट पेपर गया, फिर वो पैक, पैक हो गया, ठीक है। पूरा आठ दस स्टेप्स बने हुए हैं। अब इसमें मैं अगर एक आधा भूल गया तो छोड़ो, माफ करना, ठीक है। अब इसमें कोई भी एक्सेप्शन नहीं है, पचास हजार सैंडविच बनेंगे तो वो इसी तरीके से बनेंगे। ये होता है Procedure, ठीक है, पूरा फ्लो। पर अब आगे जरा बढ़ लेते हैं, मेथड क्या होता है? मेथड होता है कि हर जो टास्क है, जो हर टास्क है उस Procedure में, उसको कैसे निभाना है। जैसे आपका Procedure में पहला स्टेप क्या था, कटिंग कैसे होनी है। भाई कटिंग को डिटेल में मेथड बताएगा कि उस कटिंग वाले टास्क को कैसे करना है, कि आपको सैंडविच बीच में से काटना है। ऐसा नहीं है पूरा काट के आप अलग कर दोगे दोनों टुकड़ों को, नहीं, वो एंड में थोड़ा सा बचना चाहिए ताकि वो दोनों टुकड़े जुड़ के सैंडविच बंद रहे, ठीक है। आपका अगला स्टेप क्या था, मीट डालना है। मीट के कितने पीसेस डालने हैं वो मेथड बताएगा। Procedure ने तो सिर्फ स्टेप्स बता दिए, हर स्टेप को डिटेल करेगा मेथड कि हाँ भाई मीट डालने के टास्क में कितनी, कितना मीट डालना है, कितनी क्वांटिटी में डालना है। फिर अगला क्या था, टोस्ट होना है, तो मेथड बताएगा कितनी देर टोस्ट होना है, कैसे रखना है, किस शीट के ऊपर रखना है। ये सारी जो डिटेलिंग है Procedure के हर टास्क के ऊपर मेथड देता है, ठीक है। अब सुनो इस बात को दिमाग में रखते हुए, Procedure are routine step on how to carry out activities, ठीक है। कोई एक्टिविटी सैंडविच बनाना, उसके प्रॉपर वो स्टेप्स बताता है कि क्या-क्या करने हैं। They detail the exact manner in which any work is to be perform, they are specified in chronological order, ठीक है। याद है ना क्रोनोलॉजी, समझ रहे हो?
ये क्या है, कंफ्यूज मत होना, ये बताते हैं exact manner work to be, किस एग्जैक्ट मैनर वर्क परफॉर्म होना है क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, ठीक है। ये आपका ये नहीं बताते कि वर्क में एग्जैक्ट जो हर टास्क है उस टास्क में क्या होना है, ये बस ये बता रहा है कि भाई क्रोनोलॉजी का क्या मतलब होता है, ये फिर ये फिर ये फिर ये फिर ये। अमित शाह का मीम अगर याद है तो समझ जाओगे, ठीक है, नहीं भी याद तो क्रोनोलॉजी स्टेप्स बताता है एग्जैक्ट, उसमें कोई हेर फेर नहीं हो सकती, स्टेप टू थ्री के बाद नहीं आएगा, ठीक है। तो ये क्रोनोलॉजी बता देता है। अब आपका क्या है, मेथड क्या है? Method provide the prescribed ways और manner in which a task has to be perform considering the objective, ठीक है। आपका कोई भी टास्क है उसमें वो एग्जैक्ट वेज और मैनर बताता है, ठीक है। It deals with a task comprising one step of a procedure. मैंने बोला ना, जो Procedure में हर स्टेप होता है उसका वो बताता है and specifies how step to be perform, और फिर वो बताता है कैसे Procedure में लिखे हुए हर स्टेप को ढंग से करना है, उसकी प्रॉपर डिटेलिंग, ठीक है। अब देखो हमने क्या क्या कर लिया, हमने Objective, Strategy, Policy, Rule और Procedure और मेथड कर लिया। अब हम पढ़ने वाले हैं Programme और Budget, ये दोनों सिंगल यूज प्लान है, ठीक है। Programme क्या होता है, देखो हमने अभी एक फॉक्सकॉन का एग्जांपल देख लिया था ना तुमने, ये लगा रहे वो कितने कितने थे भाई मैं भूल गया, एक बिलियन आठ हजार करोड़। हाँ, Foxconn provide detail statement about a project. Project क्या होता है भाई, वो फैक्ट्री लगाना प्रोजेक्ट ही है। अब उसमें वो प्रॉपर बताता है कि Objective क्या होंगे, Policy क्या होगी, Procedure क्या होगी, रूल्स क्या होंगे, टास्क क्या होंगे, ह्यूमन एंड फिजिकल रिसोर्सेज क्या लगेंगे एंड Budget क्या होगा उस पूरे काम को निपटाने के लिए, ठीक है। अब देखो जो Programme होता है, जैसे फैक्ट्री लगाना है, उस फैक्ट्री लगाने के लिए सिर्फ उस स्पेसिफिक, सिर्फ उस स्पेसिफिक प्रोजेक्ट के लिए फैक्ट्री लगाने के, उसके लिए अपने अपने सारे रूल्स, पॉलिसीज, Procedure, अ, <coughs> क्या कहते हैं आपका Budget सब बनेगा, ठीक है। बट उनको ये पॉलिसीज, Procedure, रूल्स, इन सबको डिस्कार्ड कर दिया जाएगा, फेंक दिया जाएगा जब आपका <coughs> प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। Budget क्या है भाई, गला भयंकर खराब है, खास खास के मैं मर जाऊंगा, ठीक है। Budget क्या है, Budget is a statement of expect, यार तुम वैसे नाम से भी समझ रहे हो ना भाई, इंग्लिश तो नहीं भूल गए ना basic. Budget is a, is a statement of, uh, expected results express in numerical terms. देखो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड यहां न्यूमेरिकल टर्म्स आता है। Budget क्या है, एक स्टेटमेंट होती है कि क्या रिजल्ट हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं न्यूमेरिकल टर्म्स में, ठीक है। Budget सबसे इंपॉर्टेंट Budget की चीज है, यहां पे कोई अच्छा हो जाएगा, बढ़िया काम हो जाएगा, हम कहते नहीं अरे लाला टेंशन मत लो बढ़िया काम हो ना, यहां पे सिर्फ न्यूमेरिक्स की बात होती है। बढ़िया काम कितना, कितना बढ़िया, कितना परसेंट बढ़िया, कितने रुपए से बढ़िया, ठीक है। It is a plan which quantifies future facts and figures. ये वो तरीके का प्लान है जो फ्यूचर के फैक्ट्स को एंड फिगर्स को क्वांटिटी में डालता है, ठीक है, कि कितना, हर चीज हम पैसे में बात करते हैं। For example a sales budget में फोरकास्ट, बड़ा अच्छा एग्जांपल NCERT ने दे दिया है कि एक सेल्स Budget, ठीक है, क्या फोरकास्ट करेगा कि हर डिफरेंट प्रोडक्ट्स, कितने अलग-अलग प्रोडक्ट का कितने हर मंथ में कितनी कितनी सेल लाके देगा, ठीक है। अब बजट में also be prepare to show number of workers required at a factory at peak production month, ठीक है। एक डिफरेंट टाइप ऑफ बजट का एक और एग्जांपल दिया इन्होंने कि भाई एक बजट हमारा ये भी बता सकता है कि एक फैक्ट्री में प्रोडक्शन के दौरान पीक मंथ्स में कितने लोग चाहिए होंगे, ठीक है। अब क्या है, since budget represent all items of numbers, ठीक है, ऑल आइटम्स इन नंबर्स, क्योंकि बजट सब कुछ सिर्फ नंबर्स में एक्सप्रेस करता है, it become easier to compare actual figure with expected figure and take corrective plans <coughs> subsequently, ठीक है। क्योंकि बजट सबको नंबर में एक्सप्रेस करता है, ठीक है, तो होता क्या है, जब हमारे पास हर चीज का बजट होता है, एग्जांपल है ना सेल्स का दिया था, अगर हमारे पास सेल्स का बजट है कि हमारा एक्स प्रोडक्ट जनवरी में इतनी सेल लाएगा, और जब हम एक्चुअल जनवरी में सेल हमारी जो एक्चुअल हुई उसको लाके देखेंगे, तो हम जब बजट से मिलाएंगे तो हम देख पाएंगे कि भाई हमारी बजट के मुकाबले कम हुई है सेल या ज्यादा हुई है, ठीक है। अगर कम हुई है तो हम उस तरीके से उसको ठीक करेंगे, ज्यादा हुई है तो उसी चीज को हम रिपीट कर देंगे, ठीक है। अब बजट को एक चीज मैं बस फाइनल कर दूं, आप लोग वो घर वाले बजट की तरह या एक जनरल बजट की तरह मत समझ लेना लगना कि भाई मेरे पास खर्चा करने के लिए इतना पैसा है। हम बजट को यूजुअली ये समझते हैं देसी भाषा में, यहां पे वो वाले बजट की बात नहीं करेंगे। बजट वो हर चीज है जो कि एक प्लान है जो कि आपकी उस फैक्ट्स और फिगर्स को क्वांटिफाइबल यानी नंबर्स में पुट करता है, हर चीज का बजट। अब देखो ये क्या कहते हैं, हमने क्या बोला कि कितने लोग चाहिए होंगे एक मंथ में हमारी फैक्ट्री के पीक प्रोडक्शन के टाइम, इसमें कोई हम ये थोड़ी ना देख रहे हैं हमारा कितना खर्चा है नहीं है, ये बस नंबर्स में बता रहे हैं कि फैक्ट्स एंड फिगर्स को, ठीक है। यहां पे खत्म होता है हमारा चैप्टर। पसंद आया और मेरी खांसी से थोड़ा सा भी तुम्हें लगाव हुआ है तो भाई लाइक कर देना, कमेंट में जाके बताना कि भैया एंड तक वीडियो देखिए तसल्ली से, ठीक है, मेरे को बहुत अच्छा लगेगा। बेस्ट ऑफ लक गाइस, मैं डिनर करने जा रहा हूं एंड बाय बाय।